पंच्छुला में आज कॉंग्रेस और अन्य विपक्षी दलों ने संसद के शीट कालन सत्र में 146 सांसदों के निलंबन के विरोध में प्रदर्शन किया। कहे जाने पर सरकार को गेरते हुए कहा कि सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा देती है वो सिर्फ जूठा नारा है। काल का विधायक प्रदीब चौधरी ने कहा कि ये संसदों का निलंबन नहीं बलकि करोडों लोगों की आवास दबाने का निंदनीय कदम है। सुधा जी जिस तरही के से इस लगातार सिलसला जारी है 146 सांसर जो है अब तक कर देगा है कल भी तीन को किया गया है निलंबिच आपको जैसे प्रदीब चौधरी ने भी कहा है कि करोडों लोगों की आवास दबाने का काम किया है आपको इस ताना शाही है प्रीज देखि और हमारे सभी खान का पुनान है हम यह चाहते हैं कि विलंबन जो है रद किया जाए और उनको धुबारा से पार्कीमेंट में आने दिया जाए इस तरह से तो आप देगी यह सबसे बड़ी पंचायत है संसर जो है सबसे वड़ी पंचायत है जब उसमें ही बोलने का अधिकार विपक्ष को नहीं दिया जाए हमारा ये अधिकार भी है और कर्तव देश अगर विपक्ष जो है मजबूत महीं होगा तो ताना शाही चालू रहेंगी और ताना शाही आएगी इसको फटाने के लिए ह सारे काउड़ोसी जो है कि देश में ये परदर्शन उतर नहीं और ये परदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक कि उसानस्तों को नवाब गया रहा है कल हर्याना की एक बेटी जो है जिसे मरदानी भी कहा जाता है साक्षे मलिक जो है रोते हुए उसने अलविदा कहा है कुछती को कैसे देखते हैं इस फैसले को और क्या कुछ कहना चाहिए देखें आप देख सकते हैं कि इनका महिलाओं के किस तरह का रवया है हमारी सरकार का दावे बहुत बड़े बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के दावे करते हैं लेकिन आप इनके रवये देख सकते हैं किस तरह से वहां पर जंतर मंतर पर कितनी देर हमारी खिलाडी महिलाएं बैठी रही हैं उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई और इनके ही जो सांसद हैं वो ही अरोपी है लेकिन उन पर कोई कारवाई नहीं की जाती है तो यह बहुत ही श क्या रहेगी देखिए आप इनकी क्या आप इनकी वो है मानसिक्ता है वो आपको सब जानते हैं तो इस पर क्या हम अपी करें अभी हमारा संसत का जो यह नी लंबत किये गए हैं उनके उपर ही इनकी बिले लोई कुछ बोलना जाहूंगी इदर भी ले लोई मिक्री पर ना ऐस दूसरी बात यह कि इनके अपने बंदे भार घड़े हुए थी अपने करमचारी थे जिन्होंने वो वीडियो बनाए और कहां उनको लगा होगा शायद हमारी की विए लेकिन वो यह भूल गए कि संसत के अंदर परधान मंत्री ने जो इस देश के परिधान मंत्री कहूं य हुआ है क्या क्या नाम ने उन्होंने दिए और बेफ्र कर दिया देश की वस्ता को कहा पोँचा दिया यह में मुद्द zaten बेरोजगारी समयनाय सुरक्षा चाहे हमारे किसान साड़े साथ सो किसानों कि हत्यारी हे हमारे अंग दाताओं की जिबन को कभी देश माफ नहीं करे आज पूरे देश को हमारे देश के लाखों युवाओं ने नेताओं ने पुरवानिया देकर इस देश को अजाद प्राने का काव किया था उस लोक तंतर विवस्था को बचाने के लिए आज पूरे देश में ऐसे परदर्शन इंडिया गटवंदन द्वारा आज किये जा रही है उस सिल्षे में हमारे पंचुला दिला से सीपी आई सीपी अमोरो कांग्रेस पार्टी अपने असाबी साथी हमें आई कटे होकर अपना विरोध दर्ज करने के लिए आई कटे होगें इसा पहली बार देखने में आ रहा है कि सत्ता में बैठे लोग इतने सत्ता के नशे में चूर हैं कारी हो गई है कि उन्हें विपक्स के सामने अपने कोई बात रखने कि आज उनकी घिनमत ली उनका निलंबन करके आज अपने जो भी कारवाई है वो करना चाहते है जैसा हमारे साथी ने भी बताया कि जो इतना बड़ा चूक हुई कारण वस्ता की और हमला जो अंदर बढ़ गए लोग उनके खिलाफ हमारी पार्टी इंडिया गठमंदर की यही मांग थी इस पर प्राइमिनिस्टर अमिर्शा जी जो द्रैमंतरी है वह अपनी बात रख और लेकिन कहीं ना कहीं सभी मुद्दों से चाहें घरज़गारी का हो महगाई का हो बरस्ता चार का हो ऐसे अनेकों मुद्दों से बचने के लिए आज जो इतने भारी तदाद में सांसदों का लिलमन किया जया इस लोग तंतर देश में आज कॉई कांग्रेस पार्टी या हमारा मंतिर जो है उसमें जो सांसद चुन कर जाते हैं अपने अपने लोग सबक्षीतर से लाखों मत आता होते हैं को एक सांसद का निलंबन नहीं होता जितने सांसदों का निलंबन हुआ है उसमें क्रोड़ों लोगों की आवाज दबाने का सरकार में काम किया उसका विरो प्रवारत को चाना इस वत कि भारत की जो आजादी के बाद हमें इस देश ने अजया हमारे नेताओं ने हमें खागता था लोगों को जागनी की लिए अपील करते हैं कि लोग जागें और सड़क पर आएं और इनकी तानाशाइब करें को लोगारा साथी सीपियम जिस्टिर्श सेक्टिक जो यह गठ्वंदन की काल है इसको यह पुरे दिन तनमंदन से पूरा करना चाहते हैं और यह जो जिस तरीके से तानाशाइब सरकार कर रही है कर रही है उस तरीके के उसको सास्तों को भूलने नहीं देना जाए जो कंट्रिबूशन करना चाहते ताकि ए अच्छे करना बन सके ओए उनको लेनी राए नहीं लेना चाहते हैं और उनको जान पूचके यह पड़ताना शाही के ताकि जटके से पास कर वाने वह इसलिए इ तरना शाहिए हमारा माग है कि उनकी सेस्पेंट को शेगर शेगर बापस लें और नहीं तो जनता इनको रस्ता दिखा देगी यह जनता रस्ते प्रबंद कर रहे हैं ताजा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अज प्रकाश टीवी और बेल आइक इन दबाना न भूले